हेलो दोस्तों, आज का वीडियो जो ENGLISH STRATEGY के ऊपर बना रहा हूँ मैं, ये बहुत ही यूज़फुल वीडियो है, बहुत ही अच्छा वीडियो है आपके SSC CGL mains 2019 के लिए। आ, ये चीज़ें जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, ये कहीं ना कहीं चीज़ें आपका स्कोर काफ़ी बूस्ट करेगी, आपका स्कोर काफ़ी अच्छा आ सकता है और आप अपना बेस्ट, जो आपका पर्सनल बेस्ट है, आप उसको अचीव कर सकते हो इन चीज़ों को फॉलो कर कर। ठीक है दोस्तों, तो शुरुआत करते हैं। This is me Deependra Singh Shaktawat and you can follow my descriptive series for your descriptive exam for SSC CGL 2019 tier 3। So <clears throat> शुरुआत करते हैं हम हमारे mains की जो ENGLISH की स्ट्रेटजी होगी, जिसके अंदर हम स्ट्रेटजी देखेंगे दोनों घंटे की। एक वन रेशो थ्री प्लान होता है, मैं आपके साथ वो बताऊंगा, ठीक है। और ए, आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको अपना पर्सनल बेस्ट जो होता है ना आपका, वो देकर आना है। वो कब आएगा दोस्तों? जब आप एक भी सिली मिस्टेक नहीं करोगे, ठीक है, आप ऑटोमेटिकली अपना बेस्ट के ऊपर चले जाओगे। अच्छी प्लानिंग और स्ट्रेटेजी के साथ आप पेपर अटेम्प्ट करोगे तो आपका कुछ भी नहीं छूटेगा और कुछ भी गलत नहीं होगा। तो वो आपका पर्सनल बेस्ट हो सकता है, चाहे वो आपका 190 आपका पर्सनल बेस्ट हो या 170 आपका पर्सनल बेस्ट हो, दैट्स अप टू यू। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप 190 ही लेके आओगे, आप अपना बेस्ट लेकर आओगे, ठीक है। तो कुछ चीज़ें हैं दोस्तों जो आपको समझनी पड़ेगी, ठीक है, जो आपको मैं पहले बता देना चाहता हूँ। सबसे पहली चीज़ तो कि आपके पास में दोनों घंटे के लिए एक स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। सिली मिस्टेक्स आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। आपकी एक्यूरेसी को आपको 100% रखना है, आपको अपनी पर्सनल एक्यूरेसी को 100% रखना है। वो कैसे रखेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। आप अपना बेस्ट अचीव कर पाओ। और स्पेशली मैं कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगा जो आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, क्लोज टेस्ट और PQRS हो गया। एक्चुअल में सबसे ज़्यादा मार्क्स बच्चों के यहाँ कटते हैं और यहीं पे बच्चों को सबसे ज़्यादा डर लगता है। चाहे आप भी हो गए, चाहे मैं भी जब अपने टाइम में था, मेरे साथ भी यही प्रॉब्लम थी। तो मैंने इन सब चीज़ों को कैसे ओवरकम किया, कैसे इन चीज़ों को आप टैकल करके एक अच्छा स्कोर अचीव कर सकते हो। मैं अपने बारे में बताऊं दोस्तों, तो मेरा CGL जो 18 का mains हुआ था, उसके अंदर ENGLISH के अंदर मेरा 174 का मेरा रो स्कोर आया था, ठीक है, रो मार्क्स थे, और ये नॉर्मलाइज होकर मेरे 189 मार्क्स बन चुके थे। ये मैं बात कर रहा हूँ ENGLISH सेक्शन के अंदर, ठीक है। तो 174 का जो ये मेरा मार्क्स आया था, ये कब आया था? जब मेरा एग्जाम 13 सितंबर को था 2019, है ना। तो CGL 18 के अंदर मेरा 13 सितंबर को एग्जाम था, उसमें 174 का रो था और 189 मेरा नॉर्मलाइज था। ये तो हो गया मेरे बारे में। मैं अपने बारे में इसमें अपना एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगा जो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा इस चीज़ से, ठीक है दोस्तों। तो शुरुआत करते हैं। <clears throat> पहली चीज़ ये ये है आपके सामने मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन, कितने क्वेश्चन कहाँ से आते हैं, ये सारे मैंने लिख रखे हैं, आप इनको गो थ्रू कर लेना। जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो क्या बताना चाहता हूँ, आपके पास में आपको दो आवर्स की आपकी स्ट्रेटेजी आपको बनानी है, ठीक है। पहले आवर और दो आवर आपको तीन चीज़ें जो है वो स्किप करनी है। तीन चीज़ें कौन सी स्किप करनी है, ये तीनों जो चीज़ें मैंने आपके बता रखी है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, क्लोज टेस्ट और PQRS, ये आपको पहले घंटे में बिल्कुल भी नहीं करने हैं, ठीक है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन हो गया आपका, क्लोज टेस्ट हो गया और आपका PQRS हो गया, ये आपको सेकंड घंटे के अंदर करना है। और इसके अलावा जितना भी आपके पास में बच जाता है वो आपको पहले घंटे के अंदर करना है, ठीक है। यहाँ से क्या होगा दोस्तों, इन चीज़ों को करने के लिए आपके पास में यहाँ सबसे ज़्यादा गलती होने के चांसेस होते हैं। यहाँ पर आपके पास में टाइम होना चाहिए। अगर आपके पास में टाइम होगा तो आप क्वेश्चंस को ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ में यहाँ पे कर पाओगे, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें अभी मैं आपको बताता हूँ। तो आपकी सबसे पहली चीज़ तो ये हो गई कि पहले घंटे के अंदर और दूसरे घंटे, ठीक है, पहले घंटे के अंदर आपको सब कुछ करना है, सिर्फ आपको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, क्लोज टेस्ट और PQRS को स्किप कर देना, आपको देखते ही स्किप कर देना है, आपको उनको अटेम्प्ट भी नहीं करना है, चाहे कितना ही हलवा क्वेश्चन क्यों ना हो, ठीक है। तो आप पहले घंटे के अंदर क्या अटेम्प्ट करोगे, ये जो 70% वाला पार्ट है, ठीक है, ये है आपका रीडिंग पार्ट है। रीडिंग पार्ट में मैंने किसको डाला है, आपका ये जो सारा का सारा दे रखा है, है ना, इसको मैंने यहाँ पे डाला। और ये 30 वाला है, ये आपका वोकेबलरी पार्ट हो गया, ठीक है। और ये 100 है, ये आपका ग्रामेटिकल। ये लगभग क्वेश्चन है 70-75 क्वेश्चन आपके रीडिंग पार्ट ये जो हो गया यहाँ से आते हैं। 100 क्वेश्चन में आपका सब कुछ आ जाता है, जो भी आपका नरेशन हो गया, एक्टिव पैसिव हो गया, ठीक है, फिलिंग द ब्लैंक्स हो गया। और ये 30 जो पार्ट हो गया ये आपका वोकेबलरी, साइनो, एंटोफिल और ये जितना भी आपका हो गया ना, ये सारा इसके अंदर आ जाएगा, ठीक है। तो ये तो हो गई आपके पहले दो घंटे की स्ट्रेटेजी। अब बात करेंगे हम कि आपकी आपको क्या करना है, है ना, आ, कैसे आपको अपना बेस्ट देना है। तो जब आप अपना पहला घंटे की शुरुआत करोगे दोस्तों, ठीक है, तो आपको वन रेशो थ्री का जो प्लान मैंने बताया है वो भी मैं बताता हूँ आपको वो क्या है, ठीक है। ये आपको हर एक क्वेश्चन के अंदर लगाना, एक चीज़ को समझना आप, अगर आप हर एक क्वेश्चन को 100% एक्यूरेसी के साथ में ठीक करके आओगे, हर एक क्वेश्चन को, है ना, एवरी क्वेश्चन अगर आपका सही होगा तो मैं ये बोल सकता हूँ आपकी एक्यूरेसी ऑटोमेटिकली 100% हो जाएगी, है ना। तो अगर आप हर एक क्वेश्चन पे इंडिविजुअली काम करोगे तो आपका हर एक क्वेश्चन ठीक हो जाएगा। वन रेशो थ्री यहाँ पे आपके पूरी तरह से मदद करेगा। वन रेशो थ्री है क्या आखिर में? वन रेशो थ्री एक नेमोनिक आप बोल सकते हो, ये आपके माइंड को स्ट्राइक करेगा साइकोलॉजिकली और आप एग्जाम में इसका फायदा आपको मिलेगा। क्या आप जो भी क्वेश्चन पढ़ते हो आपको हर एक क्वेश्चन को बिल्कुल आपको है ना फास्ट रीड नहीं करना है बहुत ज़्यादा कि आप बहुत ज़्यादा सुपर स्पीड में चल रहे हो, ठीक है। आपको अपनी स्पीड मॉडरेट रखनी है, ठीक है। आपको आराम से सही से क्वेश्चन पढ़ना है, क्या इस क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है। कभी-कभी ऐसा होता है कि साइनो पूछा होता है, हम एंटो के फ्लो में एंटोनिम उसका लगा के आ जाते हैं, कभी हम फिलिंग द ब्लैंक के अंदर कुछ और लगा के आ जाते हैं, ठीक है। कभी ऐसा होता है कि आ, चार ऑप्शन दे रखे, चार ऑप्शन में से आ, हमने पहला ऑप्शन पढ़ा, हमें सही लगा, हमने टिक करके हम आगे चले गए, पता चला कि उसमें सेकंड या थर्ड के अंदर में से कोई बेस्ट ऑप्शन था, जो उसका आंसर बेटर हो सकता था। तो ये चीज़ें हमारी सिली मिस्टेक के अंदर काउंट होती है, आपको इन सब चीज़ों से बिल्कुल बचकर रहना है, ठीक है। तो वन रेशो थ्री के अंदर यही होगा कि आपको क्वेश्चन को गुड रीड देना है, अच्छे से पढ़ना है आपको, ठीक है। क्या वफ ये तो होगा आपका जो राइट वाला आंसर होगा और ये होंगे आपके तीन गलत। मतलब आप सबसे पहले अपना राइट आंसर जो है उसको आइडेंटिफाई करो, राइट कौन सा है, उसके बाद में जो तीन लेफ्ट ओवर आंसर्स हैं, ऑप्शन है, उनको आप प्रूव करो कि ये गलत है। अगर आप ऐसा करोगे तो आपका जो वो क्वेश्चन होगा वो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ में ठीक हो जाएगा। हर एक क्वेश्चन के ऊपर हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी आएगी तो आपका ओवरऑल जो पेपर होगा वो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी जरूर देगा आपको, ठीक है। तो ये हो गई आपके वन रेशो थ्री की बात कि आपको एक ऑप्शन आइडेंटिफाई करना है सही और बाकी तीन को आपको गलत प्रूव करना है, ठीक है। और हर एक क्वेश्चन को एक ही रीड देना है और बहुत अच्छा रीड देना है। अगर जरूरत पड़ता है तो किसी क्वेश्चन में आप दो रीड दे सकते हो, इससे ज़्यादा मत देना, ठीक है ना। और बिल्कुल जल्दबाजी में पेपर नहीं करना है आपको, ठीक है। अगर इसका इंग्लिश का पेपर आसान आता है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, आपके पास टाइम की कोई कमी नहीं होने वाली है। लेकिन जैसे मेरे साथ हुआ था थर्टीन सितंबर का जो इंग्लिश का पेपर था वो बहुत लेंदी था, उसके पैसेज बहुत बड़े बड़े थे, ठीक है। तो बहुत सारे बंदों का जो मेरे कॉन्टैक्ट में मेरे फ्रेंड्स थे काफ़ी अच्छे थे, वो पढ़ाई में उनकी इंग्लिश भी अच्छी थी, लेकिन उनका पेपर छूट गया। चाहे एक पैसेज दो पैसेज कुछ भी छूटा हो, लेकिन उनका ज़रूर छूटा था और मैं दो सौ में से दो सौ क्वेश्चन पूरे करके आया था। तो यहीं पे एक डिफरेंस क्रिएट हो जाता है दोस्तों। आपको गुड रीड देना है, आपको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है ना। अब बात करता हूं मैं आपके साथ में कि इन तीन चीज़ों को जो मैंने आपके साथ में ये लिख रखी है, ठीक है, ये तीन चीज़ें आपको कैसे हैंडल करनी है। पहला घंटा हो गया, दूसरे घंटे के अंदर आपको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन करना है, क्लोज टेस्ट करना है और आपको आपका पी क्यू आर एस करना है। आपको ये थोड़ा श्योर करना पड़ेगा दोस्तों कि ये जो चीज़ें हैं ना आपकी, ये लगभग आपका सिर्फ सिक्सटी मिनट ही लें, ठीक है। सिक्सटी फाइव मिनट हो जाएगा तब भी चल जाएगा अगर पेपर काफ़ी लेंदी और बड़ा है तो, लेकिन इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप अस्सी मिनट इन चीज़ों के ऊपर दे गए तो आपके यहाँ पे फिर टाइम कम पड़ जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, मॉडरेट स्पीड रखना। इन तीन चीज़ों के अंदर आपको सबसे अच्छा स्कोर करने का क्या आपका बेस्ट तरीका हो सकता है, मैं ये बोलता हूँ अगर आपके पास में अगर टाइम होगा तो आप इनको बहुत अच्छे से कर सकते हो। सबसे पहले आप अपना जो टाइम शुरुआत होगा सेकंड घंटे का, आप या तो क्लोज टेस्ट या फिर आप रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, इन दोनों में से कोई भी एक चीज़ उठाना, ठीक है। <clears throat> इसको हम थोड़ा लास्ट में करेंगे। कैसे? रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन जो होगा इसको मैं बोल सकता हूँ ये दो तरीके से हो सकता है। एक आपका ईजी हो जाए, है ना, जो काफ़ी छोटा हो सकता है, एक आपका थोड़ा डिफिकल्ट लेवल का हो जाए। अगर ईजी हो जाता है तो आप अपने पैसेज को एक गुड रीड दो और आप अपने सीधे जो आंसर है उनके ऊपर लग जाओ, कोई दिक्कत नहीं, आसान है। लेकिन अगर डिफिकल्ट है और लेंथी है तो आप क्या करो, सबसे पहले अपने जो आंसर्स होते हैं ना कि क्या क्वेश्चंस दे रखे हैं हमें और क्या आंसर्स दे रखे हैं, उनको एक बार रीड कर लो, ठीक है दोस्तों। उससे क्या होगा, जब आप क्वेश्चन एक बार क्वेश्चंस को रीड कर लोगे ना तो आपके माइंड में कुछ लैंडमार्क्स बन जाएंगे, ठीक है। तो उन लैंडमार्क्स को आपको जब आप पैसेज अपना दोबारा से रीड करोगे ना तो आपके माइंड में स्ट्राइक कर जाएगा कि बोले ये वाला यहाँ से क्वेश्चन आ रहा है तो मैं इस क्वेश्चन को इस वाले पार्ट को, इन लाइनों को काफ़ी अच्छे से पढ़ लूँ ताकि मेरे को अगले क्वेश्चन करने में दिक्कत ना हो, क्योंकि ये वाला क्वेश्चन नीचे ऑलरेडी है। फिर आप उसको लैंडमार्क्स के बाद में आप रीड दो और उसके बाद में फिर लास्ट में आप अपने और क्वेश्चंस और आंसर को सोल्व करो। तो यहाँ से आपका पैसेज जो होगा वो काफ़ी अच्छे चांसेस के साथ में, अच्छी एक्यूरेसी के साथ आप कर पाओगे, ठीक है। और चारों ऑप्शन को कंसिडर करना, ऐसा नहीं कि एक ही ऑप्शन पड़ा और चल बढ़े। वन रेशो थ्री आपको पूरे पेपर के अंदर लगाना है, ठीक है। रही बात क्लोज टेस्ट की, क्लोज टेस्ट अगर आसान भी है ना तब भी आपको यहाँ पे दो रीड देने हैं, ठीक है। पहला रीड दे दिया जिसमें आपके माइंड को उसकी पैसेज की थीम पता चल गई, ठीक है। सेकंड रीड में क्या करना है, आपको शुरुआत करनी है दोबारा से, चारों ऑप्शन जो आपको बेस्ट लगता है। देखो ये दोस्त आ, सबका अलग अलग होता है, ये अपनी अंडरस्टैंडिंग पावर जितनी अच्छी होती है उतने हमारे अंदर से आ, सही आंसर हम लगा सकते हैं। तो आपका जो आपको बेस्ट लगता है आप उसको सेकंड रीड देने के बाद में अपने क्लोज टेस्ट को अच्छे से करो, ठीक है, ताकि आपके अच्छे मार्क्स आ पाए, ठीक है। आप ऐसा भी कर सकते हो कि इन दोनों में से जो भी जो सबसे लेंदी हो, चाहे मैं बोलूँगा अगर पैसेज जैसे चार पैसेज आ रखे, एक पैसेज अगर बहुत लेंदी है तो आप उस पैसेज को छोड़ दो, ये सोचकर कि अगर पेपर में मैं मेरे को अगर कुछ छोड़ना पड़ा तो मैं ये पैसेज छोड़ दूंगा, ठीक है ना दोस्तों, क्योंकि वो पैसेज जो होगा वो कम से कम आपका पाँच से सात मिनट ज़रूर ले जाएगा, ठीक है। पाँच से सात मिनट में आपके पास में यहाँ पे चार से पाँच क्वेश्चन ही होंगे, लेकिन अगर चार से पाँच मिनट के अंदर अगर आप P Q P Q R S करते हो तो आप सात से आठ पी क्यू आर एस आसान वाले ईजिली कर सकते हो, है ना। तो अगर आपको कुछ छोड़ना पड़े तो आप ये बोल सकते हो कि मैं ये वाला पैसेज लास्ट में छोड़ दूंगा, ताकि आपके माइंड के ऊपर थोड़ी सी प्रेशर भी कम हो जाए कि चलो कोई ना 195 ही हम अटेम्प्ट करेंगे विथ 100% एक्यूरेसी, ठीक है। तो ये चीज़ आपके लिए फ़ायदा रहेगी और नो डाउट आप 200 में से 200 क्वेश्चन कर लोगे, लेकिन ऐसा सोचने का मतलब ये होगा साइकोलॉजिकल कि आपके माइंड के ऊपर प्रेशर कम हो जाएगा, है ना। पहले घंटे में तो आपको मैंने बता दिया सब कुछ करना है, सिर्फ तीन चीज़ों को छोड़कर, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, क्लोज टेस्ट और PQRS, है ना। ये चीज़ें होती है मोटी जिनके लिए टाइम चाहिए होता है और आपके माइंड के ऊपर प्रेशर नहीं होना चाहिए, आप सोच समझकर अच्छे से इनको कर पाओ, ठीक है। फिर बात आती है आपके PQRS के लिए, यहाँ पे भी आपको टाइम की ज़रूरत होगी। इसमें भी आपके पास में 10 से 12 क्वेश्चन तो ऐसे होंगे जो ईजी होंगे, ठीक है, और 8 से 9 क्वेश्चन आप ऐसे मान सकते हो जो आपके थोड़े से डिफिकल्ट लेवल के होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आप PQRS में इन चीज़ों को कर लो, इनको फिनिश कर लो, है ना। फिर इसके बाद में आप इन डिफिकल्ट के ऊपर जाओ, ठीक है, यहाँ पे भी आप कर सकते हो। इनके अंदर दोस्तों आपके पास में चार ऑप्शन होते हैं, जिसमें से कई बार ऐसा होता है कि पी पी से स्टार्ट हो रहा है और कोई आर आर से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो आप ये तो पढ़ के समझ जाओगे कि पी पी से तो स्टार्ट नहीं होगा, ये आर आर से स्टार्ट होगा। तो दोनों ऑप्शंस को आप पढ़ लेना, ठीक है, जो भी बन रहा होगा उसको आप लगा देना, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, है ना। तो इस हिसाब से आपके PQRS के भी सारे के सारे क्वेश्चन हो पाएंगे। ये 10-12 तो आप कर ही लोगे पढ़ते ही, ठीक है ना। लेकिन जो ये 8 से 9 क्वेश्चन या 7 से 8 क्वेश्चन होंगे वो जो थोड़े डिफिकल्ट होंगे, वहां पर आप जब चारों ऑप्शंस को गो थ्रू कर लोगे तो फिर क्यों नहीं होगा। जब चारों ऑप्शन ही पढ़ लिए तो फिर तो 100% है वो होना ही होना है, और हमें तो 100% एक्यूरेसी से ही मतलब है, ठीक है। तो ये इन तीन चीज़ें जो है यहाँ पे आपको ये चीज़ अप्लाई करनी है, ठीक है दोस्तों। मैं अपने बारे में बताता हूँ मेरे साथ में क्या मैंने एग्जाम के अंदर किया था। मैंने पहले घंटे में यही किया था, सब कुछ कर लिया था, मेरा 60 मिनट के अंदर पूरा पेपर हो गया था, लगभग 120 क्वेश्चन या 125 क्वेश्चन समथिंग हो चुके थे। और जब मेरा सेकंड आवर शुरू हुआ था, जब मेरा फर्स्ट आवर स्टार्ट हुआ था दोस्तों, तो स्टार्टिंग के 10-15 मिनट के अंदर अंदर मुझे एक या दो पैसेज मेरे सामने से निकल चुके थे जो लेंथ में बहुत बड़े थे, और मैं ये समझ चुका था कि पेपर काफ़ी लेंदी है, अगर तूने स्पीड नहीं रखी तो तेरा पेपर छूट जाएगा। तो मैं हर एक क्वेश्चन को वन गुड रीड दे रहा था और बिल्कुल माइंड प्रेजेंस होता है ना, हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ काम कर रहा था, है ना। तो हर एक क्वेश्चन को गुड रीड दिया, उसके जो भी वन रेशो थ्री वाला मैं जो आपको बता रहा हूँ मैंने खुद लगाया है, और मेरा पहला घंटा उसके बाद हो गया। दूसरे घंटे में जब मैं पहुंचा तो मैंने आरसी, क्लोज टेस्ट और पीक्यूआरएस को अच्छे से किया। आरसी के अंदर एक पैसेज बहुत बड़ा था, मैंने उसको स्किप कर दिया। मुझे, मैंने ये सोचा कि अगर मुझे स्किप करना पड़ा तो मैं इस पैसेज को स्किप कर दूंगा, बाकी पेपर में पूरा करूंगा, ठीक है। पर लास्ट में मेरे पास में टाइम बच गया था, है ना, तो मैंने ये पैसेज भी कर लिया था। और मैंने आ, कुछ क्वेश्चंस थे जो मेरे फिफ्टी फिफ्टी हो रखे थे डाउटफुल, ठीक है। तो मेरे पास में लास्ट में तीन से चार मिनट भी बच चुके थे, है ना, क्योंकि मैंने स्पीड में किया था पेपर और मतलब मॉडरेट स्पीड पर किया था। तो फिर मैं इन जो फिफ्टी फिफ्टी वाले डाउट्स थे वो करीबन मेरे ख्याल से पंद्रह या बीस क्वेश्चंस थे जिनको मैंने दोबारा से गो थ्रू करके ठीक कर लिए थे और वो कहीं ना कहीं आ, मेरे सही हो गए थे। तो दोस्तों आपको ये चीज़ भी ध्यान रखनी पड़ेगी, कभी कभी हमारा माइंड लूप के अंदर फंस जाता है। अगर आपको एक बार में कोई क्वेश्चन नहीं अगर क्लियर हो रहा है, डाउटफुल है, तो आप उसको फटाफट से मार्क करो, बिल्कुल कंफ्यूज ना हो, आगे चले जाओ, ठीक है। आप ये मत सोचो कि मैं इसी के ऊपर अभी टाइम इन्वेस्ट करके इसको ठीक कर दूं, क्योंकि वो आप दोबारा सोचोगे तो आपके कंफ्यूजन ही क्रिएट करेगा। जब आप उसके पास में दोबारा आओगे ना अपने पेपर फिनिश होने के बाद में, तब आपका माइंड अच्छे से डिसाइड कर पाएगा कि कौन सा आंसर इसका सही है। तो मैं यही बोलूँगा दोस्तों, जहाँ पे भी आपको फिफ्टी फिफ्टी वाली डाउट की सिचुएशन आती है, बिना टाइम वेस्ट किए आप उसको मार्क कर दो, उसकी टेंशन आप बिल्कुल भी ना लो, ठीक है। सिली मिस्टेक्स आपको नहीं करनी है, है ना, अच्छे से गुड रीड देना है, क्या पूछा है, क्या आपको आ, आंसर देना है, तो वो चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। तो मेरे ख्याल से <clears throat> पेपर आसान हुआ तो, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लेंदी हुआ तो ये चीज़ आपके लिए आ, बहुत यूज़फुल रहेगी, है ना। इन चीज़ों को यूज़ करना, ये काफ़ी वो चीज़ें हैं जो मैंने खुद अप्लाई करी है, है ना, और आपको बेनिफिट करेगी। इससे ये होगा कि आप अपना पर्सनल बेस्ट जो स्कोर होगा आप वो अचीव कर पाओगे, चाहे आपका 150 का पर्सनल बेस्ट हो चाहे 190 का हो, ये आपके ऊपर मैटर करता है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि 180 पक्का आएगा ही आएगा। तो इस तरीके से जब आप अपना पेपर करोगे तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। सो आई होप आपके सारी चीज़ें इसमें क्लियर हो गई होगी। अगर आपका कोई डाउट रह जाता है तो प्लीज़ आप उसको कमेंट सेक्शन में डालो दोस्तों, है ना, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। आपको अपना प्रेशर को बैलेंस करना है, एक्यूरेसी हाई रखनी है, है ना, और अपने आप को पॉजिटिव रखना है। ये तीन चार चीज़ें हैं जो आपको साथ में लेकर चलनी है और आपका पेपर बिल्कुल अच्छा होगा, बिल्कुल टेंशन ना लें, ठीक है दोस्तों। So thank you very much and don't forget to like, share and subscribe. I hope this is very useful for you.